त्वरित विशेष में आज tariq anwar का एक्सक्लूसिव इंटरव्यू। tariq anwar ने कल NCP से इस्तीफा दे दिया था, साथ ही संसद सदस्यता से भी उन्होंने इस्तीफा दे दिया। तारिक ने पार्टी मुखिया Sharad Pawar के बयान से नाराज होकर यह इस्तीफा दिया।
जी आपको बता दें कि Sharad Pawar ने Rafale मुद्दे पर कहा था कि देश को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीयत पर शक नहीं है। tariq anwar ने ABP News को NCP छोड़ने की पूरी कहानी सुनाई है। देखिए ये एक्सक्लूसिव इंटरव्यू।
tariq anwar ने NCP से इस्तीफा देकर के राजनीति में एक तरह से भूचाल चला दिया। लोगों को ये भरोसा नहीं हो रहा है कि एक Sharad Pawar के बयान पर tariq anwar साहब ने इस तरह का इस्तीफा क्यों दिया। हालांकि पार्टी की तरफ से सफाई दी जा रही है, Supriya Sule ने सफाई दी और नेता सफाई दे रहे हैं कि पवार साहब का कहने का वो मतलब नहीं था जिस तरह से दिखाया गया। tariq anwar साहब पहली बार तफसील से बात करने के लिए ABP News के साथ हैं, उनसे बात करते हैं। तारिक साहब, दिल्ली पहुंचे हैं आप, ये बड़ा कयास लगाया जा रहा है कि क्योंकि अब कांग्रेस से बात फॉर्मलाइज हो गई है, आप कांग्रेस में शामिल होने वाले हैं, इस वजह से पवार साहब के एक Rafale डील पर प्रधानमंत्री के समर्थन में दिखने पर यह इस्तीफा हुआ।
नहीं, ऐसी बात नहीं है। अगर कांग्रेस में शामिल होना होता तो ऐसे भी हम जा सकते थे और पवार साहब से इजाज़त लेकर जा सकते थे, लेकिन चूँकि इस पूरे मामले में पवार साहब का जो बयान आया, अब उनकी नीयत क्या थी हम नहीं जानते, लेकिन जो हमने अखबारों से, मीडिया से जो उसका निष्कर्ष निकाला वो यही निकाल निक, निकाला कि कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री का पक्ष लेते हुए पवार साहब दिखाई पड़े, क्योंकि उन्होंने प्रधानमंत्री को एक प्रकार से क्लीन चिट दिया और ये कहा कि उनके ऊपर किसी प्रकार का लोगों को संदेह नहीं है। तो जब सारी बातें जो हो रही हैं Rafale डील को लेकर, वो प्रधानमंत्री के ख़िलाफ़ हो रही हैं, और अगर प्रधानमंत्री के के बारे में ये कहा जाए कि उनके ऊपर किसी को शक नहीं है, तो सारा जो आ, आ, इस मामले को लेकर जो लोगों में असंतोष है या लोगों में एक प्रकार से नाराज़गी है, गुस्सा है, वो सब बेकार हो जाता है। तो मैंने ये सोचा कि चूँकि पवार साहब जो पार्टी के अध्यक्ष हैं और उनके द्वारा इस तरह की बातें जब कही जा रही है तो इसका मतलब पार्टी लाइन वही है। तो मैं मैंने सोचा कि मैं अपने आप को पार्टी से किनारा कश कर लूँ और इसीलिए मैंने इस्तीफ़ा दिया है। और उसके पीछे कोई दूसरा कारण नहीं है।
सर, हमने देखा, आपने भी देखा होगा कि Supriya Sule ये बयान दे रही हैं कि उनको मिसकोट किया गया, वो तो जे पी सी प्रोब की मांग कर रहे हैं, फिर कहाँ से क्लीन चिट की बात हुई?
देखिए, मिसकोट किया गया तो ये बयान लगभग अड़तालीस घंटा मीडिया में रहा है और अड़तालीस घंटे के बीच में किसी तरह का कंट्रडिक्शन नहीं आया। आ, अगर वो मिसकोट था तो उसी वक्त पवार साहब का कंट्रडिक्शन आ जाना चाहिए था, तो शायद ये नौबत नहीं आती।
आपको लगता है पवार साहब को खुद कॉन्ट्रडिक्ट करना चाहिए था अगर वो एक्चुअली ये मायने नहीं उनके नहीं थे तो?
हाँ बिल्कुल, ये चूँकि ऐसा ये सेंसिटिव मामला था, बहुत ही नाजुक मामला था, क्योंकि इस वक्त तमाम विपक्षी दल Rafale के मामले में एकजुट है और देश के अंदर भी एक बड़े पैमाने पर लोगों लोग इस बात को महसूस कर रहे हैं कि इस पूरे जो Rafale के सौदे में कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार हुआ है, कहीं ना कहीं पक्षपात हुआ है। सब कुछ ठीक हो सकती है, लेकिन निष्कर्ष जो निकलता है बातचीत से उसमें ऐसा लगता है, मुझे ये आभास हुआ, हालांकि मुझे इस बात की तकलीफ़ है, पार्टी छोड़ना कोई आ, आसान बात नहीं होती है, उस वो भी ऐसी पार्टी से जिस पार्टी की स्थापना में आ, मेरा भी योगदान रहा है और बीस साल तक मैं पवार साहब के साथ रहा हूँ। पवार साहब के प्रति उनकी इज़्ज़त में, उनके सम्मान में आज भी कोई कमी नहीं है और उन्होंने भी हमें पूरा हर तरह से विश्वास में लिया, तो इसलिए कोई व्यक्तिगत रूप से हमारा उन उनसे कोई विरोध है ऐसी बात नहीं है। लेकिन एक ख़ास तौर पर इस इशू पर जो बातें सामने आई तो उससे मुझे लगा, खास कर हमारे जो भी हमारे समर्थक हैं, जो हमारे साथी हैं, उनसे बातचीत करने के बाद मैंने महसूस किया कि लोगों को ये लग रहा है कि हमारी पार्टी का स्टैंड बहुत स्पष्ट नहीं है। लेकिन हम लोग भी ऐसी उम्मीद कर रहे थे और सही बात है कि वो विपक्ष को की एकजुटता के लिए काम कर रहे थे और यकाएक इस तरह का बयान उनका आना, वो जो पूरा विपक्ष का आंदोलन है, एक प्रकार से उसको कहीं ना कहीं उसको नुकसान पहुंचता है।
आपको लगता है चोट पहुंची है विपक्ष के आंदोलन को इससे?
अब मुझे ऐसा लगता है, हो सकता है कि उनकी नीयत ऐसी नहीं हो, लेकिन आ, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जब बातें ज़बान से निकल जाती हैं, चाहे जो भी कारण रहा हो। बीजेपी के अध्यक्ष अमित शाह का ट्वीट आया, उसके बाद कई लोगों का बयान आया और ऐसा लगा कि बीजेपी को जैसे डूबते को तिनके का सहारा मिल जाता है, वही स्थिति हुई और उन्होंने बार बार पवार साहब के बयान को कोट किया।
ये अक्सर पवार साहब के बारे में ये कहा जाता है, आपको लगता है इसमें दम है? समय समय पर पॉलिटिकल लाइंस जो उन्होंने ली हैं वो शायद फ्लक्चुएट करती रही हैं, कभी इधर कभी उधर।
नहीं, वो सही है कि कुछ ऐसा मौके पर बीजेपी के विरुद्ध में जिस प्रकार से स्ट्रांग उनको लाइन लेनी चाहिए थी वो नहीं लिया। जैसे महाराष्ट्र में जब सरकार बनाने का सवाल था विधानसभा चुनाव के बाद, तो उस समय NCP के द्वारा अनकंडीशनल सपोर्ट देना, मैं समझता हूं कि वो भी एक राजनीतिक भूल थी। पार्टी के अंदर आदमी रहता है तो बहुत सारे इश्यूज आते हैं और उसमें भेदभाव होता है। लेकिन अभी जो मेरे सामने सबसे बड़ा मुद्दा था, चूँकि अब हम चुनाव के बहुत नज़दीक है, दो हज़ार उन्नीस के चुनाव के बहुत नज़दीक है, और एक प्रकार से भारतीय जनता पार्टी का ढलान चल रहा है, यानी उनका ग्राफ नीचे जा रहा है। और ऐसी हालत में अगर कोई भी हम बात, चाहे वो गल, गलती से ही क्यों ना मेरे मुंह से निकल जाए, उसका अगर फ़ायदा बीजेपी को मिलेगा तो वो आगे की राजनीति के लिए, आगे के इस देश के भविष्य के लिए उचित नहीं होगा।
अरे भाई, इतना बड़ा नेता तो आप भी समझते, कोई बात गलती से ज़बान से निकल जाए होता नहीं है। क्या मैं आपसे स्पेसिफिक पूछता हूँ तारिक भाई, आपको लगता है बाय डिज़ाइन बाय इंटेंट सोच समझ कर दिया गया बयान?
मैं इस पर कोई comment करना नहीं चाहता हूँ। ये पवार साहब का जो उनकी पर्सनालिटी है, जो उनका एक राजनीतिक आ, आ, कहा जाए कि व्यक्तित्व है, उस उस उनके ऊपर इस तरह का कोई बात कहना मैं मुनासिब नहीं समझता।
पवार साहब से कोई बात हुई आपकी इस इस्तीफे के बाद?
नहीं, सब इस संबंध में पवार साहब से हमारी बात नहीं, क्योंकि हम आ, अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में थे कटिहार में, और वही मैंने मीडिया के द्वारा इस बात को जाना और मैंने चौबीस घंटा वेट किया, इंतज़ार किया कि चौबीस घंटे के अंदर इस पूरी बयान का कंट्रडिक्शन पवार साहब के द्वारा ज़रूर आएगा, ऐसा मेरा विश्वास था। लेकिन जब चौबीस घंटे गुजर जाने के बाद भी कोई कंट्रडिक्शन नहीं आया तो मेरे सामने कोई दूसरा विकल्प नहीं था।
सर, Supriya Sule जी ने, जैसे मैंने सबसे पहले कहा, उन्होंने सफाई दी कि मिसकोट किया गया। क्या कोई गुंजाइश अब आपका इस्तीफा वापस लेने की?
अब फ़िलहाल तो नहीं है। और Supriya Sule जी के लिए और पवार साहब के पूरे परिवार से हमारा पारिवारिक संबंध है, वो संबंध रहेगा।
आखिर मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, देखें कल से हम ये सुन रहे हैं, बिहार कांग्रेस के अध्यक्ष का भी बयान आ गया, बड़े बड़े कांग्रेस नेता हमें भी जानकारी ये कह रहे हैं कि तारिक भाई तो ओरिजिनली कांग्रेस के ही थे, एक वजह से आप लोग पार्टी से अलग हुए थे, पार्टी से निष्कासित किया गया था, लेकिन अलग अलग पदों पे आप पार्टी में रह चुके हैं और कांग्रेस पार्टी tariq anwar साहब को वापस पार्टी में लेने के लिए राज़ी है। क्या किसी स्तर की बात हुई है और कांग्रेस में आपको वापस लिया जाए तो आप जाना चाहेंगे?
देखिए, हम एक राजनीतिक कार्यकर्ता है, जाहिर है कोई ना कोई तो फैसला हमको लेना पड़ेगा।
लेकिन अभी चूँकि फ़ौरन मैंने इस्तीफ़ा दिया है, मैं अपने लोगों से इस पर चर्चा करूंगा, जो हमारे समर्थक हैं, जो हमारे शुभचिंतक हैं, उन सब से बातचीत करने के बाद ही किसी नतीजे पर पहुंचूंगा।
लेकिन कांग्रेस पार्टी की तरफ से ये कहना कि तारिक भाई को हम वापस ले सकते हैं, आपको लगता है ये स्वागत योग्य है?
मैं उनकी उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने मुझे आमंत्रित किया है। लेकिन जैसा मैंने कहा कि कोई भी फैसला मैं जल्दबाजी में नहीं लूँगा।
लेकिन इनकार भी नहीं कर रहे हैं आप।
अब इसका आप जो मतलब निकालें।
politics तो पॉसिबिलिटी की बात है ना सर, आप इनकार नहीं कर रहे हैं तो ये संकेत ही हैं।
नहीं, मेरा कहना का मतलब यह है कि जैसा मैंने कहा कि एक पॉलिटिकल जो वर्कर होता है उसको फैसला तो लेना पड़ेगा, क्योंकि अगर हमको राजनीति में रहना है तो ऐसी ही पार्टी में हम जा सकते हैं जो समान विचारधारा की पार्टी हो।
सर एक आखिरी सवाल, क्या आपके लिए भी, मैं फिर से पूछ लेता हूँ, क्या आपके लिए भी मिसेस गांधी का फॉरेन ओरिजिन मुद्दा अब पुराना हो चुका है, उससे कोई लेना देना नहीं है, वो कहीं रास्ते में रोड़ा नहीं अटकाता?
बिल्कुल, वो मुद्दा तो देखिए बहुत पहले दो हज़ार चौदह में भी समाप्त हो गया।
सर कांग्रेस के बड़े लीडर्स आपके संपर्क में हैं, कम से कम इतना तो बता दें। फैसला चाहे आप जो करें अपने कार्यकर्ताओं से बात करें,
देखिए, हमारा हमारी मित्रता सबसे है, हमारा संबंध सबसे है, कांग्रेस के लोगों से विशेष रूप से है, इससे हम इनकार नहीं कर सकते। उसमें जितने भी लोग आज शिखर पर है वो सब हमारे साथ, हम उनके साथ काम, हमने काम
और आज संपर्क में हैं।
अभी इस इस संबंध में अभी हमारी उनकी कोई बात नहीं हुई।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।